मुश्कार बचो मैं स्वित्ति के में आप सभी का वेलकम बचो क्लास 10 मैथेमेटिक्स के चेप्ट 2 में अक्सेसाइट 2.3 स्टाट कर रहे हैं लेक्चर नमबर 8 में आसा करता हूं कि आप लोग ने पीछे की लेक्चर 1 से लेकर 7 तक सारे कंप्लिट देख ली होंगे तो लेक् कर दें लाइक तो चली स्टाट करते हैं देखो बचो क्यासन नमबर 1 विवाजन अल्गोरिथम का परियोकर के निमन में पी एक्स को जी एक से भाग देने पर बागफल और सेस्फल निकालना है हमको क्वेसंट और रिमेंटर फाइंड आउट करना है हाना पी एक्स में जी हमको भाग देना था सेस्फल निकालना था सेम टू सेम है ना तो देखो जी यहां पर पी एक्स आपको दे रखा है अक्स क्यूब माइनस थ्री अक्स स्कार प्लस फाइप माइनस थ्री थोड़ा सम आप लोगो सेस्फल पर में जो वो रिपीट कर देता हूं इस रिमेंडर थ्योरम सेस्फल पर में क्या होती है सेस्फल पर में आप लोगों ने क्लास नाइंध में देखा था भाज्य बराबर भाजक गुणा बागफल प्लस सेस्फल यही होता है ना और यहां जो सेस्फल होता है वो हमेसा छोटा होता है कि इससे भाज्यक से यह जरूर ध्यान थो झांटि एंट है समय थadia को को छोटा है कि शोटा ही होगा यहाँ पर भोपदों की बात हो रही है तो रिमेंडर जो वह अक्स का भोपद हो उसकी घाट जो चोटी होनी माइब डिवाइजर की गात से, अब देखते हैं, सबसे पहले हमको PX और GX को क्या करना है, descending order में set करना होता है, ठीक है, यह बहुत जरूर होता है, विवाजन अलगोरितम में, ठीक है, घड़ती भी गातों में set करना होता है, कैसे set करते हैं, वह आपको समझा देता है, descending क्या होता है, इसको बोलते हैं, अवरो ही, ठीक है, एक होता है, आरो ही, ठीक है, यह करम होते हैं, order होते है, इसको हम बोलते है, descending order, और आरो ही को बोलते है, ascending order, ठीक है न, ascending order, देखो यहाँ पे अवरो ही में चार है न, एक, दो, तो तीन अक्सर है ठीक है यहां से समझते हैं एक जुगार बठाते हैं जब हम बड़े से छोटा जाएंगे तो अवरो ही होगा छोटे से बड़ा जाएंगे तो आरो ही होगा ठीक है देखो च्यार बड़ा है तीन छोटा है ठीक है तो बड़े से छोटा गए तो अवरो ही या इन तीनों को हमें, एक और माल लो सबलो बीच में, यह माल लो दे हैं इसको 8, ठीक है, ओर यह बीच में मैंने ले लिया, 10, ठीक है? इन चारों को हमें, descending और ascending order में set करना है, descending में set करेंगे, यानि कि अगर रोई में set करेंगे, तो बड़े से छोटा, चार बड़ा, चार से तीन की और जा रहें, बड़े से चोटा, बड़ा कोने 10, फिर चोटा 8, फिर चोटा 5, फिर 4, यह होगा descending order, इसका उल्टा ले लेंगे 4, 5, 8, 10, 4, 5, 8, 10, यह हो जाएगा ascending order, ठीक है, ऐसे यहाँ पर हमको powers को set करना होता है, जो घाते हैं, डिगरी जो पोल्न मिल की, उनको हमें बड़े से चोटे में set करना होता है, यह पहले से set है, तो कोई समस्या नहीं है, चलो सीधर direct हम देते हैं, भाग, x cube minus 3 x square plus 5 x minus 3, ठीक है, इसमें हमको भाग देना होगा, gx का x square minus 2 का, सबसे पहले हमें px और gx के पर्थम पद, फर्स्ट रम्स को द हम इस x square को देखेंगे, gx के x square को, इसको किसे multiply करें कि x cube बन जाए, definitely x से करेंगे, वो x को संट की जिगवे आएगा, ठीक है, अक से करेंगे x square को तो x cube, अब इस x को minus 2 से भी कर दो, तो minus 2 x, ठीक है, अच्छा जी, अब गठा देंगे, बाग में गठातेंगे, यह minus और यह plus, यहां मैंने 5 x के नीचे minus 2 x क्यों लिखा है, क्योंकि यहां पर x की power 1 है, minus 2 x में, minus 2 x में x की power 1 है, तो जहां पर भी x की power 1 है, उसी के नीचे लिखेंगे, x square वाले पत के नीचे नहीं लिखेंगे, ठीक है, क्योंकि आपस में जुडेंगी ना, बिल्कुल सही बात, यह cut, यह minus 3 x square नीचे आ जाएगा, और 5 और plus 2, 7 हो गया, 7 में x है, minus 3 भी नीचे आ गया, अब फिर से हमें वही काम करना है, minus 3 x square है यहां और यहां x square, x square को किस से multiply करूं, minus 3 से, ताकि यह minus 3 x square बन जाएगा, अब कर दिया multiply तो यहां पर value minus 3 x square, minus 3 को minus 2 से भी करेंगे, तो plus का 6, त में चेचरपद को लिख दिया, यह plus का, यह minus का, यह cut, यह 7 x, यह minus का 9, यहां बच्चों देखो, यह remainder आ गया है, फिर से भाग देने की आ गया हो सकता नहीं है, क्योंकि 7 x में x की power 1 है, तो यहां इस बहुपद की r x की remainder की गात 1 है, जो छोटा है, g x से, ठीक ना, तो r x जो वो छोटा है, यहां पर, किसे, g x से, तो यह जो यहां पर r x वही क्या है, remainder है, ओके, नीचे लिख देंगे हम, कोसंट, हमको दो बाते पूची थी, एक तो कोसंट, तो वो तो आ गया, x minus 3, और एक हम से पूचा था, remainder, कोसंट मिन्स बाग फल हम से पूचा था, बाग फल आ नेक्स देखो बच्चों, इसमें, नेक्स में, p x कितना दिया हुआ है, और g x कितना दिया हुआ है, वो देखते हैं सबसे बहले, p x आपको दिया हुआ है, देखो, x की पावर 4 minus 3 x square plus 4 x plus 5, x की पावर 4, second number x की पावर 4 minus 3 x square plus 4 x plus 5, g x कितना दिया हुआ है, x square plus 1 minus x2 plus 1 minus x, सबसे पहले हमको इनको दोनों को descending order में set के लेना, यह तो है set, 4, फिर 2, फिर 1, फिर 0, ठीक है, powers की बात कर रहा हूं, x की power 0 की, x की powers की बात कर रहा हूं, gx में देखो, यहां पे set नहीं, set के लेते हैं, x2, फिर आएगा minus x, फिर plus 1, ठीक है, अचार बद लास्त में आ 5, देंगे भाग हम, gx का, x2 minus x plus 1, इसका भाग देंगे, फैली term, सबसे बड़ी घात वाली term को देखना है, तो x2 यहां पे, इस x2 को मैं किस से multiply करूं, x की power 4 बन जाए, x2 से करूंगा न, तभी तो यह power 4 बनेगी x की, हाँ जी, तो यह x की power 4, x2 को x2 से multiply कर लिया, x की power 4, x x2 को minus x से किया, तो यहां पर आएगा minus x3, ठीक है, minus x3, ठीक है, फिर 1 से किया, तो plus x2, उपर x3 बाला पद नहीं है, इसको मुझे थोड़ा अंदर लेना बढ़ा है, x3 को, ठीक है, यह minus, यह plus, यह minus, यह तो cut हो गया, plus x3 यहां पर आ जाएगा, minus 3 x2 है, और minus x2 है, minus 4 x2 हो हो गया, फिर आगे plus 4 x, plus 5 उतार लिया, हमें फिर से वही काम करना है, x3 में x2 का भाग देड़ना है, तो मैं यह बलूँगा, कि x2 को किस से multiply करूँ, x3 बन जाए, तो x से करूँगा, ठीक है, यहां बन जाएगा x3, x को x2 से multiply कर लिए x3, x को minus x से किया, minus x से किया, minus x से 1 से multiply किया, plus का x, okay, गठा दो minus, plus minus, यह कट, minus 4 x2, plus x2, बताओ क्या आएगा, 4 में से 1 जाएगा, तो 3 बचेगा, लेकिन 4 तो minus का, तो minus का 3 बचेगा, ठीक है, minus 3 x2, 4 x minus x, 3 x, और plus का 5, अब minus 3 x2, अभी भी बराबर घातिया आ रही है, हाना, डिगरी जो यहां पर, जो value है ही, उसकी कम होनी चाहिए, gx से, लेकिन बराबर आ रही है, तो फिर से भाग देंगे, तो, यहां minus 3 x2 है, यहां x2, x2 को minus 3 x2 बढ़ाना हमको, तो minus 3 से multiply कर देंगे, ठीक है, अब इस minus 3 को इन तीनों से करेंगे, minus 1 से किया, minus minus plus 3 x, minus minus plus 3 x, और minus 3 आ गए, ठीक है, यह plus, यह minus और यह plus, यह cut, यह 3 x minus 3 x, यह भी cut, ठीक है, 5 plus 3 8, यह आ गए, आपके पास में answer, कोसंट तो कितना आया, कोसंट यानि भागवाल कितना आया, बागवल तो आया, x square, plus x minus 3, और 6 पल कितना आया, 8 आया, यह आपके answer होगी, ओके, चलो next पे आते है, थैड नमर देखो, पी x कितना दे रखा है, पी x आपको दे रखा है, अक्स की पावर 4 minus 5 x plus 6, और जी x कितना है, जी x आपको दे रखा है, 2 minus x square, जी x को set कर लेते हैं, descending order में, तो minus x square तो पहले लिखे लेंगे, और पलस का 2 बाद में, ठीक है, अच्छा जी, भाग दे दो, x की पावर 4 है, पी x में देखो, minus 5 x plus 6, इसमें भाग देना हमको, minus x square plus 2, ठीक है, minus x square को मैं किस से multiply करूँ, x की पावर 4 बन जाए, minus x square से करूँगा, ठीक है न, क्योंकि minus x square into minus x square, minus minus plus, और x square into x square, x की पावर 4, बनेगा न, बिल्कुल बनेगा, या फिर इसको यूं समझ सकते हो आप, कि x की पावर 4 इसमें मैं भाग दूँगा, minus x square का, ठीक है, तो क्या आएगा, minus आएगा, और 2 पावर उपर, उपर कट जाएगे, minus x square को इन दोनों से multiply करेंगे, तो x की पावर 4, और minus 2 x square, ठीक है, घठा दो, यह minus, यह plus, यह cut, x square का पद उपर तो है नहीं, तो यह पर direct लिख लो इसको 2 x square, और अब उपर के पद लिख लो, minus 5 x plus 6, 2 x square में भाग दे दो, minus x square का, किस से multiply करेंगे, मैं इसको, minus 2 से, मैं इसको यह समझा रहा हूं आप लोगों को, हमको actual में भाग देना है, 2 x square में, minus x square का, x square से x square कट, तो minus 2 आ जाएगा, ठीक है, इसको मैं यह समझा रहा हूं, कि 2 x square उसके बराबर में क्या आ रहा है, minus x square, और into में, minus 2, मैं आपको बोल रहा हूं, कि 2 x square कैसे आएगा, minus x square को मैं किस से multiply कर रहा हूं, minus 2 से, कर रहा हूं न, तो हमें minus 2 से करना है, minus 2 से किया, तो यह 2 x square तो बने गए यहां पर, और minus 2, plus 2, minus का 4, यह minus, यह plus, यह cut, minus का 5 bucks, plus का 10, यह आपका cessful हो जाएगा, ठीक है, तो यह कोशंट, q, और यह, यह यहां पर, यह तो कोशंट हो गया, तो नीचे लिए दीता हूं, आप लोग, कन्प्यूज हो जाओ यहां पर, कोशंट, is equal minus x square minus 2, remainder, is equal minus 5 x plus 10, यह answer हो गया, टीक है, उपर वाला बाग वाला, नीचे वाला, देखो बच्चो, second number, केसं, पहले बवपद से दूसरे बवपद को भाग करके, first polymer से आपको second polymer में हैं, division भाग करना है, जी, divide करना है, और बताना है कि first वाला जो है वो, यह first वाला है, यह factor है के नहीं second का, factor कब होता है, class 9 में बिल्गूल ऐसे कि इसंस आप लोगों ने देखे होंगे, देखो बच्चो, जैसे आपके पास में एक value ए 16, एक ए 15, दोनों में मुझे 3 का भाग देना है, तो मैं 16 को लिख सकता हूं, 3 into 5 plus 1, 15 को लिख सकता हूं, 3 into 5 plus 0, 15 में हमने 3 का भाग दिया, तो remainder 0 आया, जब remainder 0 आता है, तो अपन बोलेंगे, यहां पर 3 और 5 जो फेक्टर है 15 के, और अगर remainder 0 नहीं आ रहा है, तो 3 और 5 यहां पर remainder नहीं है, 16 के, ठीक है, remainder 0 आयेगा तब ही वो फेक्टर होंगी संक्याई, तो यहां पर t square minus 3 का हम देंगे भाग, और पता कर लेंगे, remainder 0 आ रहा है कि नहीं आ रहा, शिदा simple सा काम है, 2 t raise to power 4, plus 3, t raise to power 3, minus 2, t square minus 9, t minus 12, यह आपके पास में second वाला पोल नहीं भाग दिख रहा है, चलो, सबसे पहले first term यहां पे, 2 t raise to power 4, इसमें देना है t square का भाग, t square को आपको ऐसी संक्या से multiply करना है, कि यह value बन जाए, हाँ जी, वो होती है 2 t square, 2 t square को t square से multiply करेंगे, तो 2 t raise to power 4 बनेगा, अब 2 t square को minus 3 से भी करो, तो minus 3 into 2 minus 6 t square, तो minus 6 t square, t square वाले ही, ट्रम के नीचे ही हमको लिखना है t square का पत्त, ओके, यह minus, यह plus, यह cut, 3 t raise to power 3, लिख लिया हमने, 6 plus का, और 2 minus का, 4 बचेगा, साथ में t square, आगे minus 90, minus 12, फिर से हम भाग देंगे, तब तक देते हैं, या तो remainder 0 आजाए, या यह जो t square minus 3 है, इससे कम घात का यहां पर सेस्फल आ जाए, ठीक है, ओके, तो देखो यहां पर 3 t raise to power 3, बताओ, t square को किसे multiply करूँ, यह value बन जाए, एक तो 3 होगा, 1 t होगा, 3 t को t square से multiply करेंगे, तो 3 t raise to power 3 हो जाएगा, अगर आपको पता नहीं चलता है, किसे multiply करेंगे तो आप भाग दे लो, 3 t raise to power 3 में, t square का भाग दे लो, पता चल जाएगा, ठीक है, 2 t square आएगा, ओके, अब 3 t को, minus 3 से भी करना होगा, minus का 9 t, ठीक है, यह minus, यह plus, यह cut, यह भी cut, plus का और minus का, यहां पर बराबर गातें चल रही हैं, दीकर आपको, t square, यहां भी t square, तो यहां आजाएगा plus का 4, क्योंकि t square को 4 से multiply करेंगे, तो 4 t square बन जाएगा, 4 को minus 3 से किया, minus का 12, ठीक है, गठाएंगे, यह minus, यह plus, यह cut, यह plus minus यह भी cut, यहां आगया remainder 0, ठीक है, here remainder equal 0, so we can say, that, so we can say, that, क्या, t square minus 3 is a factor, ठीक है, t square minus 3 जो वो एक factor है, remainder जब 0 आजाता है, okay, second number देखो बच्चू, x square plus 3 x plus 1, इसका भाग देना है, ठीक है, second number में देखो, x square plus 3 x plus 1, इसका भाग देना है, किसमें second number वाले बहुपद में, वो आपको क्या दिया हुआ देख लो, 3 x की power 4, plus 5 x cube, फीर आगे, minus 7 x square plus 2 x plus 2, minus 7 x square plus 2 x plus 2, हाँ जी, first term देखो, 3 x की power 4, x square को किससे multiply करों में, यह वेली बन जाए, 3 x square से करूँगा न, हाँ जी, 3 x square से करूँगा multiply, तो 3 x की power 4 बन जाएगा, x square जवाब, अब इस 3 x square को इन सभी से multiply हमें करना है, x square से कर लिया हमने लिख दिया यहाँ पे, 3 x square को 3 x से भी कर लो, कितना हैगा, 9 x cube, 9 x cube, ठीक है, यह power 4 है, 1 से करेंगे तो, 3 in, 1 into 3 x square, 3 x square, गठा दो, minus, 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 ठीक है, this will be cut, and, 9 में से 5 जाएगा, 4 x cube, 9 मैंस का तो, minus 4 x cube, minus का 7, minus का 3, minus का 10, साथ हमें x square, plus 2 x, plus 2, ठीक है, अब फिर से हमें वही काम करना है, minus 4 x cube, और यह x square, x square को किसे multiply करूँ, यह value बन जाए, minus 4 x, minus 4 x, x square को multiply करूँगा, तो, minus 4 x, क्यों बनेगा न, हाँ, minus 4 x को, plus का 3 x से किया, minus 4 x को बन से किया, minus का 4 x, यह plus, यह plus, यह plus, घटाते हैं न, यह cut, 12 में से 10 गए 2, और 4, 2, 6, दोनों plus के हैं, अभी भी same power आ रही है, तो अभी हमें फिर से करना है, तो 2 से हम multiply कर देंगे, तो यह value 2 x square बन जाएग, 2 x square, 2 को 3 से किया, 6, साथ में x, 2 को 1 से किया 2, घठा देंगे, यह same values ने सारी cut, value आएगी 0, तो remainder जो वह यहाँ पर, 0 है, देन अपने बॉल सकते हैं, क्या value थी, x square plus 3 x plus 1, is a factor, ठीक है, यह एक factor है, थेर्ड number पर आईए, थेर्ड number में देखे, x cube minus 3 x plus 1, इसका भाग देना किसमें, second polynomial गया है, वह देखिए, second polynomial है, x raise to power 5, minus 4 x raise to power 3, next, plus x square plus 3 x plus 1, plus x square plus 3 x plus 1, first term में देंगे, x की power 3, x की power 5, आज, x की power 2 आजाएगी, x की power 2 को, इन दीनों से multiply कर लेंगे, minus 3 x से किया, minus आएगा, और 3 आएगा, और x into x square, x cube हो जाएगा, 1 से किया, x square हो जाएगा, यह minus, यह plus, यह minus, यह cut, यह cut, 3 तो plus का है, और 4 minus का है, minus का एक बचेगा, साथ में x cube, plus का 3 x plus का 1, minus x cube में x cube का भाग देंगे, तो minus का 1, minus 1 तीनों से multiply, minus x cube, minus minus plus 3 x, और plus minus, minus 1, ठीक है, plus into minus, minus 1 होगा, यह plus, यह minus, यह plus, यह cut, यह भी cut, लेकिन यहा, 1 plus 1 हो गया, 2, 0 नहीं हुआ, हना, remainder equal to, not equal 0, so, अपन विगें से, so, x cube minus 3 x, plus 1, is not a factor, यह एक गुण खंड नहीं है, ठीक है, is not a factor, बस, 1st or 2nd में था, इसमें नहीं है, तो यहां हमारे, 1st or 2nd, दोनों क्यासन हो जाते हैं, complete, ठीक है, exercise 2.3 में, आगे के questions का solution देखेंगे, next lecture में, वीडियो आपको कैसा लगा, comment करके जुरूर बताना, और वीडियो को कर देना like, thank you, जेहित.